नमस्ते। हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने व्यंजन य, र, ल, व वो चारों व्यंजन सीखे। य की लाइन में चार व्यंजन है और वो चारों व्यंजन को हम अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। उसके बाद में हमने तीन श सीखे, शलगम का श, षटकोण का श और सांप का स। ये जो तीन व्यंजन हैं वो शलगम के श की लाइन में आते हैं। शलगम के श की लाइन में चार व्यंजन होते हैं और वो चौथा व्यंजन है व्यंजन ह, जो कि है ऊष्म व्यंजन। मैंने जैसे आपको बोला था शलगम का श है वो है ऊष्म व्यंजन है। उसकी लाइन में आने वाले चारों व्यंजन को ऊष्म व्यंजन कहते हैं। य र ल व अंतस्थ व्यंजन है और शलगम का श, षटकोण का श, सांप का स और व्यंजन ह, ये चारों व्यंजन को ऊष्म व्यंजन कहते हैं। तो पहले व्यंजन ह बोलने के लिए हम थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। उसके लिए आपको ये जो दो लाइन है वो बार बार दोहरानी है और अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। हल्दी पीली हरी हरियाली, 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 हल्दी पीली हरी हरियाली। ऐसे बार बार एक के बाद में एक, बार बार एक के बाद में एक आपको ये रिपीट करना है, जिससे आपको व्यंजन ह बोलने की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। अब हम व्यंजन ह की कहानी सुनेंगे।
एक लड़की थी और उसका नाम हैप्पी था। हैप्पी को छुट्टियों में हिमालय घूमने जाना था, इसलिए हैप्पी हवाई अड्डे पे गई, हवाई जहाज में बैठी और हिमालय गई। हिमालय पे जाने के बाद में उसने देखा कि ठंडी ठंडी हवा चल रही है और उसके हाथ ठंडे पड़ गए और उसके होठ भी कांपने लगे। उसने अपने हथेली पे मोजे पहन लिए और वो वापस आने के लिए निकल गई। रास्ते में उसने देखा कि हेलीकॉप्टर घूम रहा है। घर आने के बाद उसने आराम किया और दूसरे दिन वो बागीचे में हरियाली देखने गई। उसने देखा कि रास्ते में एक आदमी मोटरसाइकिल पे जा रहा है और उसने हेलमेट पहन के रखा है।
घर वापस जाने के समय वो एक हलवाई की दुकान पे गई। हलवाई की दुकान पे उसने हलवा खाया और वो घर चली गई। घर जाने के बाद में हैप्पी बहुत ही खुश थी, वो हंस रही थी। कैसी लगी व्यंजन ह की कहानी? चलो अब व्यंजन ह से शुरू होने वाले शब्दों को देखते हैं और उसे दोहराते हैं।
ह से हैप्पी, जो कि एक लड़की का नाम है, और होता है ह से होठ। ह से हवाई अड्डा भी होता है, जहाँ से हवाई जहाज उड़ता है। ह से हवाई जहाज और ह से होती है हरियाली। ह से हरा रंग भी होता है, हरियाली हरे रंग की होती है। ह से होता है हेलीकॉप्टर और ह से होता है हाथ। ह से हिमालय और ह से हथेली भी होती है। ह से होता है हेलमेट। ह से हल और ह से हाथी होता है। ह से होता है हलवा और हलवा बनाने वाला होता है हलवाई। ह से हलवाई। ह से हवा और होता है ह से हीरा। ह से हार और ह से हंस। ह से हल्दी और ह से हथौड़ी।
ह से हिरन भी होता है।
बच्चों, आपको ये वीडियो वापस देखना है और ये सभी शब्द को वापस दोहराना है। Now it's writing time.
जैसे कि आपको मालूम है, हम व्यंजन ह की राइटिंग प्रैक्टिस हिंदी की माई स्किल बुक में करेंगे। On page number 9797 we will practice writing Vyanjan ह। In the left side corner we will write today's date, that is 6.10.20. आपको व्यंजन ड लिखना तो आता ही होगा, हमको वो ही लिखना है, परंतु व्यंजन ड को कंप्लीट नहीं करना है। मैं आपको दिखाऊंगी कैसे। पहली लाइन से आप शुरू करोगे और पहली और दूसरी लाइन के बीच में एक छोटा सा स्टैंडिंग लाइन बनाओगे, फिर वहाँ से आप व्यंजन ड लिखना शुरू करोगे। उसके लिए आप पहले एक सी बनाओगे और उसके बाद में ये कर्व करोगे, पर ये व्यंजन ड कंप्लीट नहीं करोगे, दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में आप उसको छोड़ दोगे, वहाँ से आपको स्टॉप होना है। उसके बाद में आपको कंप्लीट ड नहीं बनाना है। एक बार इतना हो जाए, उसके बाद में आपको एक कर्व बनाना है। कैसे बनाओगे मैं आपको दिखाती हूँ। पहली और दूसरी लाइन के बीच में एक छोटा सा लाइन, फिर वहाँ से आप व्यंजन ड लिखना शुरू करोगे, परंतु उसको कंप्लीट नहीं करोगे, उसको यहाँ छोड़ दोगे। कहाँ छोड़ोगे? दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में। फिर यहाँ से आपको पेंसिल को उठाए बगैर वही लाइन पे वापस जाना है। ऐसे घूम के एक कर्व बनाते हुए आप नीचे आओगे और तीसरी लाइन को क्रॉस करके थोड़ा सा नीचे जाना है, थोड़ा सा।
पहली और दूसरी लाइन के बीच में एक छोटा सा लाइन, फिर वहाँ से व्यंजन ड लिखना शुरू करेंगे, परंतु वो व्यंजन ड को कंप्लीट नहीं करेंगे, दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में छोड़ देंगे। फिर वहाँ से पेंसिल को उठाए बगैर पीछे की तरफ जाते हुए एक कर्व बनाएंगे, आधा गोला बनाएंगे, और जिसको हम तीसरी लाइन को क्रॉस करके थोड़ा सा नीचे तक लेके जाएंगे। बच्चों ध्यान देना है आपको, ये रेड लाइन को टच नहीं करना है, थोड़ा सा ही नीचे आके छोड़ देना है और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन बनानी है। ये हो गया आपका व्यंजन ह, ह से हल, ह से हाथ, ह से हथेली। ये दोनों लाइन में आप अच्छे से ट्रेसिंग प्रैक्टिस करोगे, फिर आप अपने आप लिख पाओगे। कैसे लिखोगे? पहली और दूसरी लाइन के बीच में एक छोटा सा स्टैंडिंग लाइन, फिर व्यंजन ड लिखने की शुरुआत करनी है, परंतु उसको कंप्लीट नहीं करना है, उसको दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में छोड़ देना है। और वहाँ से वापस जाते हुए दूसरी लाइन को टच करके एक कर्व बनाना है, आधा गोला, और वो तीसरी लाइन को क्रॉस करते हुए थोड़ा सा नीचे जाएगा, ऐसे स्लांट में, और ये रेड लाइन को टच नहीं करेगा। Sleeping line on the first line. ये हो गया आपका व्यंजन ह। आपको व्यंजन ह ये पूरे पेज पे लिख के अच्छे से प्रैक्टिस करनी है और लिखने के समय व्यंजन ह से शुरू होने वाले शब्दों का बार-बार उच्चार करना है। एक बार व्यंजन ह अच्छे से लिख के हो जाए, उसके बाद में हम हिंदी की नोटबुक में, जो कि ग्रीन कलर की है, उसके अंदर हम व्यंजन स और व्यंजन ह लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। As you all know, first we will write today's date in the left side corner in the Hindi notebook. Yes, उसके बाद में हम व्यंजन स दो बार लिखेंगे। पूरा लाइन में आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे। स, स से सांप, ऐसे बोल के स से सर्कस, ऐसे पूरा लिखना है। एक बार व्यंजन स की प्रैक्टिस हो जाए, फिर आप व्यंजन ह की भी राइटिंग प्रैक्टिस यहाँ करोगे। एक के बाद एक, एक के बाद अच्छे से लिखते जाना है और जितनी बार लिखो उतनी बार आपको उससे शुरू होने वाले शब्द बोलने हैं।
मुझे आशा है बच्चों, आपको व्यंजन ह, उससे शुरू होने वाले शब्द और व्यंजन ह लिखते कैसे हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।